नमस्कार, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं कल के रिवीजन स्लाइड से। कल का पहला सवाल था, वित्त मंत्रालय के किस विभाग ने आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 तैयार किया है, जिसका उत्तर है आर्थिक मामलों के विभाग। दूसरा सवाल, आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 की थीम क्या है? उत्तर है शिफ्टिंग गियर। तीसरा सवाल, सर्वेक्षण के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का 2018-19 के लिए सकल घरेलू अनंतिम अनुमान कितना है? उत्तर है 6.8 प्रतिशत। चौथा सवाल, सर्वेक्षण के अनुसार 2018-19 में विदेशी मुद्रा भंडार कितना रहा? इसका उत्तर है 412.9 billion dollar. Question number fifth, सर्वेक्षण में 2018-19 के लिए राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत आंका गया है? उत्तर है 3.4 प्रतिशत। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर मुद्रास्फीति का औसत कितने प्रतिशत रहा? उत्तर है 3.4 प्रतिशत। मौजूदा वक्त में भारत का टोटल फर्टिलिटी रेट क्या है? उत्तर है 2.3 प्रतिशत। बदलाव निम्नलिखित में से किसका नया नाम है? इसका उत्तर है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान। सर्वेक्षण में अनुसूचित बैंकों का ग्रॉस एनपीए घटकर कितना हो गया है? दस दशमलव एक प्रतिशत। भारत के एसडीजी सूचकांक अंक में कौन सा राज्य या कौन से राज्य आगे रहे? उत्तर है केरल और हिमाचल प्रदेश दोनों। अब बात करते हैं कल पूछे गए प्रैक्टिस क्वेश्चन की। सर्वेक्षण के अनुसार 2017-18 में सकल मूल्यवर्धन में किस क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक रहा? ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र या अन्य। सर्वेक्षण के अनुसार 2017-18 में सकल मूल्यवर्धन में तृतीय क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक रहा, 8.1 प्रतिशत। वहीं प्राथमिक क्षेत्र में यह 5 प्रतिशत, द्वितीय क्षेत्र में यह 5.9 प्रतिशत, जबकि तृतीय क्षेत्र में 2018-19 के लिए प्रोविजनल एस्टीमेट 7.5 फीसदी किया गया है। क्वेश्चन में 2017-18 में पूछा है तो एक्सप्लेनेशन के अकॉर्डिंग ऑप्शन सी तृतीय क्षेत्र सही है। आज के सेशन का पहला सवाल, निम्नलिखित में से किसने 2019-20 का आम बजट पेश किया है? ऑप्शंस हैं निर्मला सीतारमण, पीयूष गोयल, अरुण जेटली या कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए बजट पेश किया है। वह ऐसा करने वाली पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री हैं।
इससे पहले पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने प्रधानमंत्री रहते हुए 1970-71 में बजट पेश किया था। तब वित्त मंत्रालय भी उन्हीं के पास था। तो पहले सवाल का सही उत्तर है option A, Nirmala Sitharaman. Question number two, क्रय शक्ति की दृष्टि से भारत विश्व की कौन सी अर्थव्यवस्था है? ऑप्शंस हैं पहली, तीसरी, पांचवी या सातवीं। क्रय शक्ति की दृष्टि से भारत अमेरिका और चीन के बाद तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था है। आपको बता दें कि जीडीपी के आधार पर भारत दुनिया की छठी बड़ी अर्थव्यवस्था है। फ्रांस को पीछे छोड़कर भारत ने छठा पायदान हासिल किया है। सवाल में पूछा है क्रय शक्ति यानी परचेजिंग पावर पैरिटी, इसका उत्तर है ऑप्शन बी तीसरी। क्वेश्चन नंबर थ्री, मनरेगा के तहत होने वाले व्यय को बढ़ाकर कितना किया गया है? ऑप्शंस हैं सत्तर हजार करोड़ रुपए, चालीस हजार करोड़ रुपए, साठ हजार करोड़ रुपए या पचास हजार करोड़ रुपए। मनरेगा के अनुमान बजट को बढ़ाकर साठ हजार करोड़ रुपए किया गया है। गौरतलब है कि 2018-19 के बजट में पचपन हजार करोड़ अनुमानित था, जिसे बाद में संशोधित कर इकसठ हजार चौरासी कर दिया गया था। अनुमान के लिहाज से देखें तो इस बार पाँच हजार करोड़ रुपए बढ़ा दिए गए हैं, यानी नौ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। इस तरह क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी साठ हजार करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के पुनर्पूंजीकरण के लिए कितने रुपए देने की बात कही गई है? ऑप्शंस हैं पचास हजार करोड़ रुपए, साठ हजार करोड़ रुपए, पैंसठ हजार करोड़ रुपए या सत्तर हजार करोड़ रुपए। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के पुनर्पूंजीकरण के लिए बजट में सत्तर हजार करोड़ रुपए देने की बात कही गई है। वर्ष 2018-19 में रिकैपिटलाइजेशन बॉन्ड्स के रूप में एक दशमलव जीरो छह लाख करोड़ रुपए देने की घोषणा की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का सही उत्तर है ऑप्शन डी सत्तर हजार करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, राजस्व प्राप्तियों में किसका योगदान सर्वाधिक रहने का अनुमान है? ऑप्शंस हैं उधार एवं अन्य देयताएं, निगम कर, जीएसटी या आयकर। राजस्व प्राप्तियों में निगम कर का योगदान सर्वाधिक रहने का अनुमान है। उदाहरण के लिए अगर एक रुपए कर के रूप में आने का अनुमान है तो इसमें निगम कर का योगदान 21 पैसे रहने वाला है। 2018-19 के बजट में यह अनुमान 19 पैसे था। आपको बता दें कि 2018-19 में जीएसटी के सबसे ज्यादा रहने का अनुमान था, जो इस बार 19 पैसे रहने का अनुमान है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का सही उत्तर है ऑप्शन बी निगम कर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सरकार का सर्वाधिक व्यय बताया गया है? ऑप्शंस है करों एवं शुल्कों में राज्यों का हिस्सा, ब्याज अदायगी, केंद्रीय प्रायोजित योजनाएं या सब्सिडी।
बजट 2019-20 में करों एवं शुल्कों में राज्यों का हिस्सा सरकार के सर्वाधिक व्यय के रूप में आकलित किया गया है। यदि खर्च को एक रुपए के हिसाब से बांटें तो सबसे अधिक हिस्सा यानी 23 पैसा करों एवं शुल्कों में राज्यों के मद में गया है। वहीं ब्याज अदायगी के मद में 18 पैसा, केंद्रीय प्रायोजित योजना मद में 9 पैसा और सब्सिडी मद में 8 पैसे का व्यय बताया गया है। इस तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर है ऑप्शन ए, करों एवं शुल्कों में राज्यों का हिस्सा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, प्रधानमंत्री कर्मयोगी मानधन योजना कितने रुपए से कम वार्षिक कारोबार करने वालों के लिए है? ऑप्शंस है एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए, दो करोड़ रुपए, दो दशमलव छह करोड़ रुपए या तीन करोड़ रुपए। बजट भाषण में वित्त मंत्री ने बताया कि प्रधानमंत्री कर्म योगी मानधन योजना के तहत लगभग तीन करोड़ खुदरा कारोबारियों को पेंशन का लाभ मिलेगा। साठ वर्ष की आयु प्राप्त करने के बाद इन्हें हर माह तीन हजार रुपए का मासिक पेंशन मिल सकेगा। इस योजना के लिए एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए से कम वार्षिक कारोबारियों को लाभार्थी माना गया है। तो एक्सप्लेनेशन के अकॉर्डिंग तीन करोड़ खुदरा कारोबारियों को इसका लाभ मिलेगा, लेकिन सवाल में रुपए पूछा गया है तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए। Question number eight, power connectivity अवसंरचना को सुदृढ़ बनाने के लिए कौन सा मॉडल दिया गया है? ऑप्शंस हैं study in India, Jal Shakti Jeevan, one nation one grid, Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. Power connectivity अवसंरचना को सुदृढ़ बनाने के लिए one nation one grid model दिया गया था। इस मॉडल से सभी राज्यों को किफायती दरों पर बिजली उपलब्धता सुनिश्चित हुई है। बजट में इसी आधार पर गैस ग्रिड, जल ग्रिड, हाईवे और क्षेत्रीय हवाई अड्डों के विकास के लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार करने का प्रस्ताव किया गया है। ऑप्शंस की बात करें तो अन्य options study in India, Jal Jeevan Shakti और प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ये सब भी इसी बजट में प्रस्तावित की गई हैं। लेकिन पावर कनेक्टिविटी अवसंरचना को सुदृढ़ बनाने के लिए option C one nation one grid model दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, वित्तीय वर्ष 2013-14 के मुकाबले 2018-19 में प्रत्यक्ष कर राजस्व में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है? ऑप्शंस हैं छह दशमलव पाँच प्रतिशत, छह दशमलव एक प्रतिशत, ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत या अठहत्तर प्रतिशत। वित्तीय वर्ष 2018-19 में प्रत्यक्ष कर राजस्व में वित्तीय वर्ष 2013-14 की तुलना में अठहत्तर प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। यह प्रत्यक्ष कर राजस्व वित्तीय वर्ष 2013-14 में छह दशमलव तीन आठ लाख करोड़ था, जो अब 2018-19 में बढ़कर लगभग ग्यारह दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए हो गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सही उत्तर है ऑप्शन डी अठहत्तर प्रतिशत।
क्वेश्चन नंबर टेंथ, बजट के अनुसार एफडीआई इनफ्लो में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? पाँच प्रतिशत, छह प्रतिशत, सात प्रतिशत या आठ प्रतिशत? बजट के अनुसार एफडीआई इनफ्लो में पिछले वर्ष की तुलना में छह फीसदी की वृद्धि हुई है। 2018-19 में भारत का एफडीआई इनफ्लो चौंसठ दशमलव तीन सात पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा है, जो कि एक मजबूत स्थिति है। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का सही उत्तर है ऑप्शन बी छह प्रतिशत। बात करते हैं आज के प्रैक्टिस क्वेश्चन की। सरकार ने वित्तीय वर्ष 2019-20 के लिए विनिवेश प्राप्ति के लिए कितना लक्ष्य रखा है? ऑप्शंस हैं एक लाख करोड़ रुपए, एक लाख पाँच हजार करोड़ रुपए, दो लाख करोड़ रुपए या दो लाख पाँच हजार करोड़ रुपए। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए सवालों और इस सवाल के जवाब के साथ हम फिर से प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।